पश्चिमी सिंहभूम जिले में खुदरा की हो रही समस्या को पश्चिमी Singhbhum chamber of commerce and industries और State Bank of India Chaibasa शाखा ने मिलकर यहां के लोगों को खुदरा की किल्लत से दूर करने का प्रयास किया है। पश्चिमी सिंहभूम चैम्बर ने बैंक से 10 लाख रुपए का खुदरा लेकर व्यवसायियों के बीच वितरण किया। व्यवसायियों को खुदरा की किल्लत से दूर करने के लिए 10 का सिक्का, 20 और 50 का करेंसी नोट दिया गया। झींकपानी प्रखंड के जोड़ा पोखर पंचायत भवन में आपका अधिकार, आपकी सरकार, आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में संविधान दिवस के अवसर पर संविधान प्रस्तावना की शपथ दिलाई गई। कार्यक्रम का आयोजन मुख्य अतिथि चाईबासा के विधायक दीपक बिरुआ और सदर अनुमंडल पदाधिकारी शशीन्द्र बड़ाइक की उपस्थिति में किया गया। इस मौके पर जिला परिषद उपाध्यक्ष चांदमुनी बालमुचू, जोड़ा पोखर की मुखिया मिंजारी मुंडा, उप मुखिया जयश्री मुंडा मौजूद थी। विधायक दीपक बिरुआ ने कहा कि शत प्रतिशत लोगों को सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं से लाभान्वित कराने के लिए प्रखंड स्तर के अधिकारी और जनप्रतिनिधि को जिम्मेदारी लेना होगा। एसडीओ ने कहा कि पहले लोग अपनी समस्याओं को लेकर प्रशासन के द्वार जाते थे, लेकिन अब प्रशासनिक पदाधिकारी आपके द्वार तक पहुंचकर जनता की समस्या दूर करने को कटिबद्ध हैं। संविधान दिवस के अवसर पर 26 नवंबर को कोल्हान के प्रमंडलीय आयुक्त मनोज कुमार ने प्रमंडलीय सभागार में और पश्चिमी सिंहभूम जिला समाहरणालय में उपायुक्त अनन्य मित्तल सहित जिला के सभी पदाधिकारी और कर्मचारियों ने संविधान की प्रस्तावना की शपथ ली। उपायुक्त ने संविधान दिवस पर उप विकास आयुक्त संदीप बख्शी, अपर उपायुक्त संतोष कुमार सिन्हा, जिला योजना पदाधिकारी राजीव रंजन सिन्हा, जिला पंचायती राज पदाधिकारी विपिन कुमार सिंह, जिला शिक्षा अधीक्षक अनिल कुमार चौधरी, उप निर्वाचन पदाधिकारी रविंद्र पांडे, कार्यपालक पदाधिकारी गिरजा नंदन किस्कू, जिला मत्स्य पदाधिकारी जयंत रंजन के अलावे सभी पदाधिकारियों और कर्मचारियों को संविधान की शपथ दिलाई गई। इस मौके पर प्रमंडलीय आयुक्त ने कहा कि राष्ट्र को संगठित करने के लिए और राष्ट्र की जनता को सुचारू रूप से समान न्याय, अधिकार, विकास दिलाने के लिए संविधान का निर्माण किया गया है। उन्होंने कहा कि हम सभी देशवासियों को संविधान का पालन आत्मसमर्पित और निष्ठापूर्वक होकर करना चाहिए।
तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता में आज तारीख छब्बीस अंगीकृत अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं।
संविधान दिवस के अवसर पर पश्चिमी सिंहभूम जिले के सभी प्रखंडों में प्रदेश कांग्रेस के निर्देश पर प्रखंड कांग्रेस कमेटी की ओर से महँगाई और बेरोजगारी के खिलाफ पदयात्रा, मोटरसाइकिल रैली और नुक्कड़ सभा का आयोजन किया गया। पदयात्रा के दौरान मोदी सरकार की नाकामियों और तानाशाह नीतियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। देश में बढ़ती महँगाई के लिए मोदी सरकार को जिम्मेदार ठहराया गया। केंद्र सरकार को जनहित के हर मोर्चा पर विफल बताया गया। महँगाई और बेरोजगारी के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने जन जागरण अभियान के तहत केंद्र की वर्तमान सरकार को उखाड़ फेंकने का आह्वान करते हुए कहा कि पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस की बढ़ती कीमतों के कारण सभी आवश्यक वस्तुओं में हुई मूल्य वृद्धि से आम और खास सभी लोग परेशान हैं। ऐसे में सरकार का बने रहना कोई औचित्य नहीं है।
पेट्रोल डीजल की कीमत कम करो। रसोई गैस की कीमत कम करो। रसोई गैस की कीमत कम करो।
शहर के टुंगरी मोहल्ला में सड़क दुर्घटना में पाँच लोग जख्मी हो गए। जख्मी होने वालों में तातनगर के सिदमा गाँव निवासी 14 वर्षीय लखन सामड, 18 वर्षीय ज्योति पूर्ति, 18 वर्षीय मास्टर सामड, 19 वर्षीय मौसमी गोप और 13 वर्षीय सृष्टि गोप शामिल हैं। जानकारी के अनुसार छोटा रुंगटा मध्य विद्यालय का छात्र लखन सामड तुईबीर से मास्टर सामड और ज्योति पूर्ति के साथ स्कूटी से चाईबासा शुक्रवार की संध्या में आ रहे थे। इसी दौरान वाहन चेकिंग के डर से स्कूटी का रफ्तार तेज कर दिया, जिससे स्कूटी की चपेट में सृष्टि और मौसमी आ गई। इस दुर्घटना में सभी लोग जख्मी हो गए। सभी का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गुदड़ी, सोनुआ और गोइलकेरा थाना के सीमावर्ती क्षेत्र के बनुमुली और दरकोर हटोला के बीच पहाड़ी में पीएलएफआई उग्रवादियों और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई। पुलिस को भारी पड़ता देख पीएलएफआई के दिनेश गोप और उसके दस्ता के सदस्य भागने में सफल रहे। इस दौरान पुलिस द्वारा चलाए गए सर्च अभियान में उग्रवादियों के पिट्ठू, बैग और दैनिक उपयोग का सामान काफी मात्रा में बरामद हुआ है। पुलिस बल के द्वारा क्षेत्र में सर्च अभियान जारी है। पुलिस अधीक्षक अजय लिंडा को सूचना मिली कि गुदड़ी थाना क्षेत्र के लेपा, होरो और कुदादा जंगल में पीएलएफआई के दिनेश गोप अपने दस्ता के साथ घूम रहे हैं। मिली सूचना पर चलाए गए सर्च अभियान के दौरान जिला पुलिस को देखते ही पीएलएफआई उग्रवादियों ने फायरिंग कर दी। पुलिस बल के जवाबी कार्रवाई को देखते हुए सभी उग्रवादी फरार हो गए।